हेलो फ्रेंड्स, एक और बिज़नेस आइडिया के साथ मैं हूं श्वेता सिंह। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अगर आप अपने छत पर विंड टरबाइन लगाकर हवा से बिजली बनाते हैं तो सरकार आपको हर यूनिट पर पैसे देगी। आगे बढ़ने से पहले ये बता दूं कि अगर आप Business Ideas और technology के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल Sweta Tech Tips को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। दोस्तों, अगर आप इस बात से परेशान हैं कि आपकी कमाई का एक हिस्सा बिजली के बिल पर खर्च हो जाता है और बिजली की दरें हर साल बढ़ती जा रही है, तो इस परेशानी से बचने के लिए आप एक नया रास्ता निकाल सकते हैं। आप अपने घर की छत पर सोलर पावर प्लांट ही नहीं बल्कि विंड टरबाइन भी लगा सकते हैं ताकि हवा से आपको बिजली मिल सके। इसके लिए आपको केंद्र सरकार की ओर से सब्सिडी के साथ-साथ सस्ता लोन भी मिलेगा। सोलर की तरह ही विंड एनर्जी पर होने वाला खर्च भी कम होता जा रहा है और सरकार भी विंड एनर्जी प्लांट को प्रमोट करने के लिए समय-समय पर नई योजनाएं ला रही है। तो आज हम आपको विंड एनर्जी प्लांट के बारे में विस्तार से बताने जा रहे हैं। तो आइए सबसे पहले जान लेते हैं कि टरबाइन लगाने में कितना खर्च आएगा। एक्सपर्ट्स बताते हैं कि अगर आप छत पर मिनी विंड टरबाइन लगाना चाहते हैं तो आजकल 70 से नब्बे हजार रुपये प्रति किलोवाट की दर से लागत आएगी। कुछ साल पहले तक सोलर पैनल की तरह विंड टरबाइन लगाने पर कई गुना अधिक खर्च आता था, लेकिन डिमांड बढ़ने के कारण कीमतें कम होती जा रही है। एक छोटे परिवार की डिमांड लगभग 5 किलोवाट होती है और 5 किलोवाट क्षमता वाले एक प्लांट पर तीन लाख पचास हजार रुपये से लेकर 5 लाख रुपए तक का खर्च आता है। अब आइए जान लेते हैं कि सरकार कितनी सब्सिडी देती है। केंद्र सरकार विंड एनर्जी प्रोडक्शन पर सब्सिडी देती है। यह सब्सिडी जनरेशन बेस्ड इंसेंटिव के तौर पर दी जाती है। Ministry of new and renewable energy यानी एम एन आर ई के मुताबिक विंड एनर्जी लगाने पर 50 पैसे प्रति किलोवाट प्रति घंटा यानी एक यूनिट पर जीबीआई दिया जाता है। अब आइए जान लेते हैं कि किस दर पर लोन मिलेगा। केंद्र सरकार रिन्यूएबल एनर्जी को बढ़ावा देने के लिए सस्ती ब्याज दर पर लोन देती है। यह loan Indian renewable energy development agency द्वारा दिया जाता है। IREDA द्वारा नौ दशमलव नौ जीरो फीसदी से लेकर दस दशमलव सात पाँच फीसदी दर पर यह लोन दिया जाता है।
सोलर के साथ आप विंड टरबाइन भी लगा सकते हैं। एक्सपर्ट्स बताते हैं कि भारत में विंड टरबाइन के साथ साथ सोलर प्लांट लगाने पर काफ़ी फ़ायदा मिलता है, क्योंकि सोलर पैनल के साथ साथ विंड टरबाइन लगाने के लिए अलग से स्पेस की ज़रूरत नहीं पड़ती। साथ ही आपको स्टोरेज इन्वर्टर के लिए अलग से खर्च नहीं करना पड़ता। इसका फ़ायदा यह होता है कि आप दिन भर सोलर प्लांट से बिजली ले सकते हैं तो शाम को विंड टरबाइन से बिजली पैदा कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थे छत पर टरबाइन लगाकर बिजली बनाने से सरकार कैसे har unit पर पैसे देगी, इससे संबंधित जानकारी। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, ताकि मेरे नए वीडियो के अपलोड्स की जानकारी, नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जिन्होंने हमारा चैनल पहले से सब्सक्राइब कर लिया है उनका बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सपोर्ट करने के लिए। मैं इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर रोजाना आती रहती हूँ। Thanks for watching my video. Bye.